अगत करता हो फिजिस ग्यानमकेशन एक चैनल पर है आज हम लोग क्यमिनिकेशन जो चाप्टर से अपको पता है बच्चो मैंने पूरा खतम कर चुका हूँ पी टू का खाली लेक्ट सिक्षन मा किये वह भी दोनों दे दूंगा तो आज हम लोग इसके उपर डिसकेशन करंगे उसमें एक कोश्चन होता है बच्चो एक सीट में होता है सिंपल बात है बच्चो दो दो लाइन की चीज़े है पढ़ना क्या है उसमें सिग्णल कि इसको बोलते है ट्रांस्मिटर ट्रांडूसर पता है ना इनर्जी करना अट्यूनेशन लॉस इनर्जी होती है नॉइस क्या अनुवन्टेड नॉइस है रिसीवर बैडवीड बैडवीड पता है ना जैसी कि मोदी जी हमamıरे है फीच कर दे है取 हिएट माइनस लिआ जैसी कि मैं एग्जमपल की तोर पर पे बता दूंगा अपको इनकी lower frequency इतनी होती है और 300 यह होती है तो इनका जो difference होगा 2800 तो आपको bandwidth थे हमारी जो pitch कर रहे हैं मोदीच पीच देते हैं तो इसकी frequency होती है ऐसे चीज़ है करना क्या मैंने अल्रेडी वीडियो बना के दिया है CT की कोर्स में जाके देखना बच्चो ठीक है सबी चीज़ है size क्या होती है अंटीना की यह होती है lambda by 4 तो उनने एक frequency लेली अपको तो फर प्रता है फर्मला वी इस उकुल टो यह लामडा ठीक है तो यहां पे lambda is equal to V by यह V क सब्सक्राइब कर सकते हैं और लामडा बेफोर यह इंटीना की size है वैसे power भी होती है आप लोगों को power के बारे में भी पता होना चाहिए कि power का क्या relations है और क्या relations नहीं है तो पावर जो रेडियेट होती बच्चो वह होती है L by lambda का square proportional है power का यह भी importance formula करके रखना इसके carrier frequency तो पता है आप लोगों का इसे ऐसे इस बुक्स में देख लेना सो carrier frequency कि यह इसका काम है किसी को लेके जाना पाने में बोर्ड कैसी होती है और तो इसके त्रू अगर change होता है हमारा amplitude अगर change होता थेख़़ एमप्लिटूट चेंज हो गा है अगर एमप्लिटूट अगर information amplitude को बड़ा कम-कम-कम frequency change होना चाहिए frequency मतलब नजिक-नजिक आना चाहिए face change होना चाहिए according to your information यह तिनों define करके रखने ही अच्छे तरह से उसके बाद में बच्चों आपके लिए है trapo sphere इसमें तीन चीज़े इसके height बताना density लिखके दिये temperature और इसकी frequency क्या रहें जोती है example PM मतलब frequency modulation यह TV पता है आप लगों को trapo sphere कहां से कहा है 12-50 km इसकी density temperature ocean layer कहां से कहा है बच्चों 30-50 km तक है इसका काम होता है ultraviolet radiation से बचाओ करना meso sphere सबी चीज़े सबी में चिपका देनी है कौन-कौन सी density temperature frequency लेकिन ही maximum time किसी की नहीं यह होगा तो देख लेना और यह density बहुत खत्रण आई देखो 110-1 –1 तो –3 –3 तो –5 –5 तो –7 आई से करना ठीक है मतलब simple से चीज़े है बहुत जाड़ा hard-end फास नहीं है तो यह आप लोगोंने करना चाहिए इस तरीक से बाद में इसमें क्या है बच्चो ground wave propagation, sky wave है ना ground wave propagation, sky wave propagation यह आपको आना चाहिए क्योंकि इसको पर भी सवाल आते रहते है, ground wave propagation, sky wave और space है ना तो ground wave मतलब ज्यादा देर तक data नहीं जा सकता one plus two another क्यों नहीं जा सकता क्योंकि polarization होता है आर्थ observe करके लिए इसलिए data दूर जाता है इसके बाद में बच्चो हमारे पास जो है वह हमारे पास space communication तिन टैप से होता है एक होता है बच्चो ground को reflect होके वापिज जाना transmitter receiver से आ गया ground पे bounce करके वापिज गया transmitter receiver के बिच में ऐसे और तिसरी triposphere को जाके इंसिटिनों के sky work क्या होता बच्चो ionosphere में जाके data मतलब बहुत दूरग data बेजना है और इसके लिए condition बच्चो की 3 MHz से कम नहीं होना चाहिए frequency कितनी 3 MHz से कम नहीं होना चाहिए frequency अगर कम रही तो ionosphere उस data को खा लेता है और data return नहीं है लेकिन 30 MHz से जादा रहा तो उस ionosphere को फाड़ के चला जाएगा चीर के चला जाएगा बच्चो आपिस नहीं इसलिए इसकी frequency यही होना बहुत ज़री है दोनों के बीच में होना बहुत ज़री है तो बच्चो आइसे करो एक मार्क अपका फिक्स होगा इसकी उपर हम लोग आप लाइट सेक्शन के तरब यह करेंगे और पिटो को खताम कर देंगे बच्चो खताम लेकिन इस सीरीज को जादा शेर करो जादा लाइस करना है कमेंट डाला है बच्चो तक किमची इस सीरीज में मजा आना चाहिए तो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडिया और बेश्ट लग फर वेश्टड़ी